किसने कितने followers कमाए हैं जीहा बिग बोस में रेते भाया कौन कितने followers लेकर आया था और कितने लेकर गया है जीहा शिवानी को तगड़ा वाला फायदा हुआ है विशाल, कटारिया, सना मकबूल, नेजी किसको कितने followers मिले हैं हमारे पास पूरी लिश्ट निकल के सामने आ चु लिए मैं आपको बता देता हूँ तो यहाँ पर देखो गाए सबसे पहले दिपक की बात करें दिपक को सबसे कम followers मिले हैं यानि जब वो आये थे 2,91,000 यानि के followers थे लेकिन जब वो जा रहे थे 3,48,000 यार उनके followers थे यानि उन्होंने 57,000 followers है जाते टाइम कहीना के इतने ग रणवीर की बात करें तो shocking है यार क्योंकि top 3 तक बंदा गया है जब आया था 1,16,000 followers थे लेकिन जब वो गया 1,78,000 followers थे यानि कि 62 के followers 62,000 followers ही उसे मिल पाए हैं और यह अपने आपने शोकिंग है क्योंकि देखो पूरा big boss वो रहा है पूरा season वो रहा है फिनाले वाले दिन बाहर हुआ है लेकिन उसके बाद भी जनता ने उसे support नहीं की और उसकी PR टीम भी काम नहीं कर रही थी ना उसकी Reels अपलोड हो रही थी ना पोस्ट हो रही थी तो कहीं नगे उसे benefit नहीं हुआ मुनीशा की बात करें तो 8,15,000 followers थे जब वो आई थी जब वो गई तो 8,86,000 followers थे और लगब 71,000 followers है उसने लिये हैं पोलमी की बात करें तो 1,61,000 followers थे लेकिन जब वो गई तो 2,42,000 followers थे यानि की 81 के followers थे पोलमी कुछ time ही रुक पाई लेकिन भीया अच्छे कासे followers लेकर ग पता कौन थे लेकिन थे जी हाँ 3,71,000 followers थे जब वो गई तो 5,21,000 followers लेके गई यानि उसे बिग बोस की जर्नी में 2,32,000 followers मिले हैं कौन है भीया वो 2,32,000 जो चंदरिका को support कर रहे थे जल्दी से बताओ मुझे अच्छा साही केतन की बात कर लेते हैं साही केतन जब आए थ 3,50,000 followers लेकर आये थे लेकिन यहाँ पर 5,41,000 followers लेकर वो वापस गए हैं यानि कि 2,41,000 followers लेकर वो गए हैं और टॉप 4 तक गए हैं तो आप सोच सकते हैं भया 2,41,000 यादा नहीं है इससे भी बड़ा नमबर होना चाहिए था लेकिन ठीक है वो इतने popular नहीं थे कही ना कही makers उने आगे लेकर गए थे आचा मैं नमबर बदाना भूल गया दिपक नमबर 15 पे थे रणबीर 14 पे थे मुनीशा 13 पे थी पोलमी 12 पे चंदरीका 11 पे और साइकेतन 10 पे अब सदा सुल्तान 9 पे चिया नमबर 9 पर है और 6.5 million followers थे जब वो आई थी लेकिन जब वो गई तो पायल 6.6 million followers थे जब वो आई थी लेकिन जब वो गई तो 6.9 million यानि कि 3 lakh followers उसे भी मिले थे वो यादा टाइम नहीं रुकी लेकिन देखो कितना धड़ा-धड़ू से followers मिले हैं सना सुल्सान से भी यादा कृतिका की बात करें तो कृतिका 8.4 million followers है वो लेकर आई थी उसके पास थे जब वो आई थी लेकिन जब वो गई तो 8.9 million लगभग 500 के यानि कि 5 lakh followers है कृतिका लेके गई है पूरे big boss की journey में top 5 तक आई थी लेकिन ठीक है अच्छे खासे followers है वो लेकर गई है नीरज की बात करें नीरज देखो कितना तकड़ा उसको फैदा हुआ है नीरज प followers थे यानि कि 5 lakh followers उसे सिर्फ एक हपते में मिले थे तो अगर सोची अगर वो पूरा season रहता तो कितने तकड़े followers वो लेता अर्मान की बात करें अर्मान नमर 6 पे है जब वो आये थे 3.7 million followers लेकर आये थे लेकिन जब वो गए है 4.7 million यानि कि 1 million followers है अर्मान को मिले हैं big boss की पूरी journey में और वो कहीं न कहीं पहले out हो गए थे top 5 में नहीं जा पाए लेकिन ठीक है 1 million ले गए बहुत अच्छी बात है नमर 5 की बात करें तो नेजी जब नेजी को मैंने देखा ना जब वो आया मैंने मैंने सोचा यार देखता हूं कौन सा बंदा है नेजी मैंने इसका अकाउंट सर्च किया तो वहाँ पर 2 लाख कितने थे 95-100 followers थे मैंने सोचा यार यह कोई fake food होगा क्योंकि इतना तगड़ा बंदा आ रहा है जिसकी कहीं नहीं चर्चा है तो हो सकता है कि उसके तगड़े followers होंगे लेकिन यह शायद fake account हो सकता है लेकिन मुझे बाद में पता लगा भया नेजी के followers नहीं थे दो लाख पिचानमे ही यारी followers थे वो तो भया दीपक के बराबर था लेकिन यहां पर जनता ने उसको support की है जिया नेजी जब आया था दो लाख पिचानमे यार followers के साथ लेकिन जब वो गया 1.4 million लेके गया यानि कि 11 लाख 1.1 million 11 लाख followers उस से अपनी बिग बोस की जरनी में मिले टॉप टू में गया है यानि कि first runner-up बना है लव कटारिया की बात करें योकी नंबर चार पे है जब वो आये थे 1.8 million लेकर आये थे लेकिन जब वो गये 2.9 million ये भी लगभग 11 लाख लेकर गये है लेकिन फिनाले तक अगर रुकते त तो शायद ये नंबर बढ़ सकता था अगर winner बनते तो और भी तगड़ा नंबर ये बढ़ सकता था तो कटारिया है वो नंबर चार पे है नंबर तीन की बात करें तो विशाल ने कटारिया से भी यादा followers लिये हैं जिया जब वो आये थे 9 million के साथ आये थे लेकिन जब वो जर्नी में मिले हैं winner थी मुझे मेरे साब से यादा मिलने चाहिए थे क्योंकि वो winner बनी है ठीक है लेकिन यहाँ पर बात करें नंबर वन की one and only शिवानी कुमारी यूपी की लड़की फाई साब सब को पीछे छोड़कर सबसे ज़्यादा followers गेन करने वाली लड़की बनी है मेरे साब से अगर ये लाश्ट तक रहती तो clearly winner बन जाती जिस तरह से इसको support मिल रही थी आखे खोल के रख दी सब की भया कटारिया विशाल सना मकबूल नेजी सब को पीछे छोड़ा है followers के मामले में जी हाँ जब वो आई थी 4 million followers थे जब वो गई तो भया 5.9 million followers थे यानि ये अपने आप में बड़ी बात है कितनी तकड़ी उसको support मिली है मेरे साब से अगर शिवानी end तक रुकती तो winner बन जाती तो ये है पूरी list इन्होंने कहिना कि पैसा तो कमाया है लेकिन यहाँ पर followers भी गेन किये हैं तो शिवानी को तकड़े वाला फायदा हुआ है जो winner ह शो की सना मकबूल उससे भी तकड़े वाला फायदा हुआ है क्या बोलोगे लिख डाले comment box में ऐसे ये update देते रहेंगे आप हमें follow कर ले subscribe कर ले अभी कोछी दिन update आएगी फिर हम big boss 18 की update है वो शुरू करते हैं कि बिया कौन आ रहा है कब शुरू होने वाला है सब कुछ मत शुरू करते हैं आप हुआ झाला है